Class 12th subject IP, और जो ये चैप्टर है जिसकी हम आज शुरुआत करने जा रहे हैं ये है internet and web application development. तो आज की इस क्लास में हम वेब एप्लीकेशन डेवलपमेंट की बात करते हैं। तो इसका हमारा जो टॉपिक है that is HTML। तो HTML क्या होता है सबसे पहले इसी को जान लेते हैं। तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्या है इस चैप्टर को या इस टॉपिक को पढ़ने का मुद्दा और मकसद क्या है? वो ये है कि हम इस चैप्टर को पढ़ने के बाद, इस टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद हम इस काबिल होने चाहिए कि हम एक सिंपल सी एक वेब पेज, सिंपल सी एक वेबसाइट बनाने के काबिल होने चाहिए। तो आज जिस टॉपिक को हम टच कर रहे हैं that is HTML। और HTML क्या है? It is a web designing language. It is a web designing language. यानी वेब डिजाइनिंग लैंग्वेज क्या होती है कि जैसे आप लोग इंटरनेट के पेज देखते हो, जैसे मुख्तलिफ पेजेस हम लोग देखते हैं इंटरनेट पे, तो जो भी पेजेस आप लोग इंटरनेट पे ओपन करते हो वो किसी वेब डिजाइनिंग लैंग्वेज से बनाए गए होते हैं। उनको हम बनाते हैं एक वेब डिजाइनिंग लैंग्वेज से। तो आज की इस क्लास में हम लोग HTML के बारे में कुछ बुनियादी चीजें जानने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे जो है सबसे पहली बात कि what is HTML। अगर आपसे कोई कहेगा तो ऑब्जेक्टिव क्या है हमारे इस, इस टॉपिक का जो है ऑब्जेक्टिव है, इस क्लास का ऑब्जेक्टिव जो, जो है, हम इस क्लास को कंप्लीट करने के बाद हमें एक मुकम्मल तारुफ होना चाहिए HTML का। और इस पूरे जो है HTML के पूरे टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद हम इस काबिल होने चाहिए कि हम एक सिंपल सा वेब पेज बना सके और हम एक सिंपल सी वेबसाइट बना सके। तो एक सिंपल तरीका होता है, एक सिंपल चीज है कि आप लोग कैसे एक वेबसाइट को तैयार कर सकते हो। तो सबसे पहले आप जान लीजिए HTML की फुल फॉर्म क्या है। HTML की फुल फॉर्म है hyper text markup language, hyper text markup language. तो हाइपर टेक्स्ट पिछली बार भी मैंने आप लोगों के साथ एक दिन शेयर किया था कि हाइपर टेक्स्ट हम लोग कहते हैं लिंक टेक्स्ट। जब हम इंटरनेट पे जाते हैं, अगर हम किसी टॉपिक को सर्च कर लेते हैं, फिर हम एक लिंक पे क्लिक करके दूसरे पेज पे पहुंच जाते हैं, दूसरे लिंक पे क्लिक करके तीसरे पेज पे पहुंच जाते हैं। तो इसी तरीके से ये सारी जो, सारा जो डेटा होता है ये इंटरलिंक्ड होती है। तो हम इसको कहते हैं this is Hyper text. Hyper text जैसे आप लोग विकीपीडिया में जाते हो तो वहाँ पे क्या होता है, जैसे हम लोग फॉर एग्जांपल यहाँ पे जाएँगे विकीपीडिया पे, जैसे हम फॉर एग्जांपल यहाँ पे सर्च करेंगे कोई इंफॉर्मेशन, चलो हम एक सर्च इंजन जैसे इस वक्त हमारे सामने यहाँ पे है, हम लोग यहाँ पे सर्च इंजन में कोई टॉपिक टाइप करेंगे। से फॉर एग्जांपल, से फॉर एग्जांपल हम लोग chemical reaction, chemical reaction, chemical reaction, chemical reaction को मैंने सर्च किया तो ये आ गया विकीपीडिया। विकीपीडिया मान लीजिए क्या है, एक हमारे लिए एक डिक्शनरी है जिसमें, या हम कह सकते हैं कि एक जिसमें हम मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। तो इस तरह की एक क्या है, एक जैसे एनसाइक्लोपीडिया है, उसमें आपको बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिलेगी मुख्तलिफ चीज़ों के मुतलिक। उसी तरीके से ये इंटरनेट पे एक विकीपीडिया है। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कि फॉर एग्जांपल हम लोग केमिकल रिएक्शन को पढ़ रहे हैं, हम लोग केमिकल रिएक्शन को पढ़ रहे हैं, is the process that leads to chemical transformation. अब आपको अगर जानना हो कि केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन किसको कहते हैं, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप किस वाले पेज पे पहुँच जाएँगे जहाँ पे एक्सप्लेन किया गया होगा कि जो है जो केमिकल, देखिए मैं बैक जाता हूँ एक बार, केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन किसको कहते हैं या केमिकल सबस्टेंसेस किनको कहते हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे, आप किस वाले पेज पे पहुँच जाओगे जहाँ पे केमिकल सबस्टेंसेस के बारे में लिखा होगा। तो जब हम केमिकल केमिकल सबस्टेंस को पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे एक चीज आ गया मैटर। अब आपको जानना होगा कि मैटर किस चीज को कहते हैं, तो यहाँ पे आप क्लिक करके आप डायरेक्टली किस पे पहुँच जाओगे, आप मैटर वाले पेज पे पहुँच जाओगे। तो ये क्या है, this is this is hypertext, this is hypertext. तो ये हाइपर टेक्स्ट होता है। तो HTML की जो फुल फॉर्म है that is hypertext markup language. Markup किसको कहते हैं? मार्कअप हम लोग कहते हैं जैसे हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जाते हैं, हम लोग वहाँ पे टेक्स्ट को टाइप करते हैं, उसका कलर चेंज करते हैं, उसका साइज चेंज करते हैं, उसका फॉन्ट चेंज करते हैं, उसका बैक कलर चेंज करते हैं, बहुत सारे हाईलाइट करते हैं, बाकी चीजें करते हैं, मुख्तलिफ ऑपरेशंस करते हैं किस पे, टेक्स्ट पे। That is called markup, that is called markup, उसको हम मार्कअप कहते हैं। तो this is the full form of language. हम किसको कहते हैं लैंग्वेज? जैसे हम लोगों ने विजुअल बेसिक्स पढ़ी, विजुअल बेसिक्स क्या है, एक कंप्यूटर लैंग्वेज है जिससे हम कंप्यूटर को कोई काम सिखाते हैं। इसी तरीके से जो <clears throat> अगर हमें वेब पेज बनाना होगा, अगर हमें वेब साइट बनानी होगी, उसके लिए भी आप लोगों को कंप्यूटर की एक लैंग्वेज सीखनी होगी। अगर आपको वो लैंग्वेज आती है तो आप कंप्यूटर पे एक वेबसाइट, एक वेब पेज बना सकते हो। तो <clears throat> simple अभी तक क्या है, अभी तक मैंने आप लोगों को सिंपली फुल फॉर्म समझाई, किसकी, HTML की। <clears throat> क्या है फुल फॉर्म इसकी? इसकी फुल फॉर्म है hyper text markup language. Hyper text means link text, जैसे अभी मैंने आप लोगों को एग्जांपल के तौर पर आ, समझाया। तो इसके बाद इसके बाद हाँ दूसरा है मार्कअप। मार्कअप किसको कहते हैं? जैसे हम टेक्स्ट का कलर चेंज करते हैं, साइज चेंज करते हैं, फॉन्ट चेंज करते हैं, मुख्तलिफ ऑपरेशंस करते हैं टेक्स्ट में, तो that is markup. तो लैंग्वेज हम किसको कहते हैं कि जिससे हम एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं, हम उसको लैंग्वेज कहते हैं। और अगर हमें कंप्यूटर को कोई काम समझाना होगा तो हमें वो काम समझाने के लिए कंप्यूटर की लैंग्वेज सीखनी होती है। इसी तरीके से जब हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे हमें एक वेबसाइट बनानी है, एक वेब पेज बनाना है, उसके लिए भी एक एक क्या है, एक लैंग्वेज है। तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे, HTML के बारे में जान रहे थे। तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो अब अगर ये तो हो गई इसकी फुल फॉर्म। अब अगर आप लोगों को सिंपली कोई कहेगा what is HTML, what is HTML, तो आप लोग उसको सिंपल एक जवाब बताओगे, वो है that is it is a web designing language. यानी ये एक वेब डिजाइनिंग लैंग्वेज है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं किस चीज के लिए, वेब पेजेस डेवलप करने के लिए, वेब पेजेस बनाने के लिए, वेबसाइट्स बनाने के लिए। तो this is about HTML। तो HTML अगर आपको कोई कहेगा what is full form of HTML, आप लोग बताओगे hyper text markup language, simple. अगर आप लोगों से कोई कहेगा what is HTML, HTML है क्या, तो आप लोग उसको बताना है HTML is a web designing language used to develop web pages, जिसको हम इस्तेमाल करते हैं वेब पेजेस बनाने के लिए। तो इसके मुख्तलिफ मराहिल से हर कोई लैंग्वेज गुजरी है, और जैसे सॉफ्टवेयर्स के आते हैं डिफरेंट वर्जन्स, तो हर किसी वर्जन में कोई नया फीचर होता है, कोई नई चीज होती है उसमें। तो इसी तरीके से HTML भी मुख्तलिफ मराहिल से गुजर कर आज के वर्जन तक पहुंची है। तो इसकी जो शुरुआत हुई है HTML उसको क्रिएट किया है बर्नर्स ली 1991 में इसको बनाया गया है। तो उसके बाद इसके मुख्तलिफ वर्जन्स आ गए जिसमें इसके नए नए फीचर्स ऐड होते गए। तो इस तरह से हम लोगों ने जान लिया कि HTML क्या होती है। HTML, what is HTML? HTML is a web designing language used to create web pages. और जो वेब पेजेस होते हैं, वेब पेजेस ही वेबसाइट बनाते हैं। यानी जब बहुत सारे वेब पेजेस को हम यानी इंटरलिंक करते हैं, that becomes a website. उसी को हम बाद में क्या कहते हैं, this is a website. That means हम वेबसाइट बनाने के लिए हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज यानी HTML का इस्तेमाल करते हैं। HTML is one of the web designing language. खाली HTML ही वेब डिजाइनिंग लैंग्वेज नहीं है, बल्कि बहुत सारे और भी है, लेकिन HTML भी एक वेब डिजाइनिंग लैंग्वेज है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं वेब पेजेस, वेबसाइट्स बनाने के लिए। तो इसके बाद हम बात करेंगे क्यों क्यों HTML, हम क्यों सीखे इसको। क्योंकि हम अगर चाहते हैं कि हम वेबसाइट बनाएं, अगर हम चाहते हैं कि हम एक वेब पेज बनाएं, तो उसके लिए हमें चाहिए कि हम HTML को पढ़ें। तो आ, हम लोग कहते हैं कि इसके इसमें बहुत सारी कमांड्स होती है, हम उनको टैग्स बोलते हैं। जैसे हम बाकी लैंग्वेज में क्या कहते हैं, हम बाकी लैंग्वेज में कहते हैं कि कमांड, कमांड कहते हैं हम बाकी, यहाँ पे हम लोग कहते हैं टैग्स। क्या कहते हैं? टैग्स। तो आ, अगर आप एक वेब वेब डिजाइनर बनना चाहते हो, ठीक है, अगर आप एक वेबसाइट अपनी क्रिएट करना चाहते हो, ठीक है, अगर आप वेब को बेहतर अंदाज में समझना चाहते हो, तो अगर आप बाकी लैंग्वेजेस को समझना चाहते हो, अगर आप, क्योंकि HTML एक मान लीजिए एक बेसिक लैंग्वेज है, अगर हम वेब डिजाइनिंग की बात करें तो हम लोग ये ये जो HTML है, this is a basic language. और उसके बाद हम लोग दूसरी लैंग्वेज जैसे जावा स्क्रिप्ट, हाँ, जावा स्क्रिप्ट है, PHP है या बाकी लैंग्वेजेस है, वो आ, समझना आप आप लोगों के लिए आसान होगा। तो क्यों हम HTML को सीखें? सिंपली, यानी इसको ज़्यादा यानी ये नहीं लिखना है टेक्स्ट इसके, या इसमें ज़्यादा डिटेल्स नहीं लिखनी है। सिंपली हम लोग HTML, why to learn HTML? To develop websites, to develop web pages. ये सिंपल सा ये, ये है इसका आंसर। तो अगर आप एक वेब पेज बनाना चाहते हो, अगर आप एक वेब डिजाइनर, वेब डिजाइनर हम किस इंसान को कहते हैं? उस प्रोग्रामर को कहते हैं जिसको वेबसाइट बनानी आती होगी, हम उसको कहते हैं this is web designer. अगर आप वेब डिजाइनिंग के फील्ड में जाना चाहते हो तो आपके लिए HTML अच्छा है, एक एक ऐसा ऐसी एक ऐसी लैंग्वेज है जिससे हम शुरुआत कर सकते हैं वेब डिज़ाइनिंग की। तो अगर आप अच्छी तरीके से कम यानी वेब को समझना चाहते हो, ठीक है, जैसे हम लोग आप लोग अभी तक कितने सारे एप्लीकेशंस आप लोग इस्तेमाल करते थे, बहुत सारे एप्लीकेशंस आप लोग इस्तेमाल करते थे, लेकिन जब से आप लोगों ने वीबी पढ़ा, वीबी से आप लोगों को समझ में आया होगा कि ये क्लिक जब हम करते हैं तो इसके अंदर कौन सी कोडिंग होती है और किस तरह की कोडिंग वहां पे होती है और वो किस किस तरह से इस बटन को काम करवाता है। तो आपको एक अंडरस्टैंडिंग आ, आ, आई होगी जब आप लोगों ने वीबी पढ़ा, तो विजुअल बेसिक्स जब आप आप लोगों ने पढ़ी। तो आजकल अगर आप लोग अपने मोबाइल पे या अपने कंप्यूटर पे कोई एप्लीकेशन इस्तेमाल कर रहे होंगे तो आप लोगों के पास एक क्लियर आइडिया होगा कि किस तरह से अंदर से काम होता है। तो इसी तरीके से अगर आप लोगों को वेब को अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड करना होगा तो आप लोग जब HTML एक वेब डिजाइनिंग लैंग्वेज सीखोगे तो उससे आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग इसके इस ज़मन में बढ़ जाएगी। तो अगर आप दूसरे लैंग्वेजेस को समझना चाहिए, जैसे बहुत सारी कंप्यूटर लैंग्वेजेस ऐसी है जो बेसिक है, यानी जैसे सी है, अगर सी आपको आ गई आपको बाकी लैंग्वेजेस सीखना बहुत ही आसान होता है आप लोगों के लिए। इसी तरीके से जब आप HTML सीखेंगे तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद दूसरी लैंग्वेजेस आप लोगों के लिए आ, आ, समझना, उनको सीखना आसान होगा आप लोगों के लिए। तो अब हम एक एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। अब हम एक एग्जाम्पल को देख लेते हैं कि कैसे हम एक वेब पेज को बनाते हैं। हम एक सिंपल सा वेब पेज बनाएंगे। सबसे पहले हम एक सिंपल सा एक वेब पेज बनाएंगे। तो हम लोग जो है जो वेब पेज बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें एक टेक्स्ट एडिटर चाहिए। तो टेक्स्ट एडिटर हमारे पास है, हमारे पास नोटपैड है एक टेक्स्ट एडिटर जिसमें हम यानी जो HTML का जो प्रोग्राम है टाइप कर सकते हैं। तो चलिए हम एक सिंपल सा एक प्रोग्राम कर लेते हैं, उसमें हम एक HTML programme को समझने की कोशिश करेंगे। हम सिंपल सा एक HTML programme बनाएंगे ताकि हम आप लोगों को बता सके कि कैसे काम होता है और कैसे हम एक वेब पेज को बना सकते हैं। तो चलिए हम एक सिंपल सा एक वेब पेज बनाते हैं। हम लोग स्टार्ट बटन पे जाते हैं। हम हमें एक्चुअली नोटपैड की जरूरत नहीं है, हमें प्रोग्राम को टाइप करने की जरूरत है। हम किसी भी एडिटर में कर सकते हैं और उसको बाद में सेव कर सकते हैं। वो मैं बताऊंगा क्या तरीका है इसका, इसके सेव करने का। तो सबसे पहले आपके पास कंप्यूटर होना चाहिए और कंप्यूटर पे एक टेक्स्ट एडिटर होना चाहिए। टेक्स्ट एडिटर एक सॉफ्टवेयर होता है जिसमें हम टेक्स्ट एडिटिंग करते हैं, टेक्स्ट को टाइप करते हैं, टेक्स्ट पे डिफरेंट ऑपरेशंस करते हैं। तो हम इस वक्त एक HTML programme को बनाने के लिए हम लोग एक सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करने जा रहे हैं जिसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट नोटपैड। तो हम एसओ सीरीज में जाएंगे, यहाँ विंडोज एसओ सीरीज में जाएंगे और यहाँ पे हम लोग एक सॉफ्टवेयर को सिलेक्ट करेंगे, that is notepad. अब हम देखो, आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को HTML सीखना है। तो HTML सीखने के लिए हम लोग क्या करेंगे, आप लोग एक बात याद रखेंगे कि ये कोई केस सेंसिटिव लैंग्वेज नहीं है। आप कैपिटल में लिखो, स्मॉल में लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता है कि HTML, जैसे अब आप लोगों को हर कोई चीज समझनी है, हर किसी चीज को याद रखना है HTML के बारे में। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लोग अपने लैंग्वेजेस की बात करते हैं, जैसे हम लोगों ने VB भी सीखी थोड़ी विजुअल बेसिक्स, उसमें हम लोगों ने क्या देखा कि कैसे प्रोग्राम को स्टार्ट करना है, पहले क्या लिखना है, बाद में क्या लिखना है, कौन सा काम कैसे करना है। हर किसी आ, काम के लिए हमें एक एक कमांड याद रखनी पड़ती है और रूल्स रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं। जैसे मैं आप लोगों के साथ इस वक्त बात कर रहा हूँ, हम हम एक लैंग्वेज का इस्तेमाल कर रहे हैं और जब मैं कुछ रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो कर रहा हूँ तब जाके आप मेरी बात को अंडरस्टैंड कर पाते हैं। अगर आप रूल्स रेगुलेशंस फॉलो, अगर मैं रूल्स रेगुलेशंस फॉलो ना करूं, आप मेरी बात को समझ नहीं पाएंगे। तो इसी तरीके से जैसे हम इंग्लिश की बात करें, हम लोग कहते हैं कि सेंटेंस स्टार्ट होना चाहिए कैपिटल लेटर से, ये हमें याद रखना है, ये हमें याद रखना है, ये नहीं कहना है क्यों, और सेंटेंस एंड होता है फुल स्टॉप से, ये हमें याद रखना है। तो इसी तरीके से बहुत सारे और रूल्स हैं जो हम याद रखते हैं और फॉलो करते हैं हर किसी लैंग्वेज में। इसी तरीके से कंप्यूटर लैंग्वेज में भी हमें बताना है कि स्टार्ट कैसे करना है, एंड कैसे करना है, वो काम कैसे करना है, ये काम कैसे करना है। तो HTML में हमारे पास होते हैं tags, commands. Commands in HTML are called tags, हम उनको टैग्स कहते हैं। Tag is actually a command in HTML। तो हम लोग अपने HTML programme को स्टार्ट करते हैं एक टैग से, उसको हम कहते हैं HTML। HTML को हम लेस देन और ग्रेटर देन साइन के बीच में रखते हैं, less than and greater than sign के बीच में रखते हैं। तो ये जो होता है ना less than and greater than sign के बीच में जो हम आ, कोई टैग लिखते हैं, हम उसको टैग कहते हैं, कमांड कहते हैं HTML। मैंने कोई भी कमांड यानी जो है वो किस में रखी जाती है, less than and greater than, इसमें less than and greater than के बीच में हम लोग वो कमांड रखते हैं, उसको उसी को हम बाद में क्या कहते हैं, this is a tag, इसको हम टैग कहते हैं। तो हमारे HTML programme किस टैग से स्टार्ट होता है, HTML start इससे होता है। इसके बाद हम लोग लिखते हैं हेड, उसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे, हेड। हेड हेडिंग इंफॉर्मेशन हम लोग किस में रखते हैं, हेड टैग में, हेड। इसके बाद हम लोग लिखते हैं टाइटल। मैं बताऊंगा अभी टाइटल, टाइटल बार पे जो लिखना होगा आप लोगों को, टाइटल बार पे जब हम किसी वेब पेज को ओपन करते हैं ना, किसी वेब पेज को ओपन करते हैं, तो जैसे अभी हम लोगों ने कोई वेब पेज ओपन कर दिया यहाँ, तो यहाँ पे ऊपर देखो, यहाँ यहाँ ऊपर क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है matter Wikipedia, this is the title bar, इसको हम टाइटल बार कहते हैं। तो ये हम, ये कैसे आता है वेब पेज पे, ये ऐसे आता है। जब हम लिखते हैं title, T I T L E title, for example title में हम लिखेंगे for example 12th I P, 12th I P. इसके बाद हम इस टैग को कम, या जहां तक जितना हमें टाइटल बार में रखना था उतना रख दिया हम लोगों ने। अब इस टाइटल पेज को, इस टाइटल टैग को क्या करना है, क्लोज करना है। जैसे मैं यहां पे ओब्लिक, ओब्लिक, ओब्लिक ऐसे ओब्लिक टाइटल, यानी एक टैग जो कंटेनर टैग होता है, दो तरह के टैग्स होते हैं हमारे पास, दो तरह के टैग्स। एक होता है एम्प्टी टैग, उसको क्लोज करना नहीं पड़ता है। वो एक होता है, एक होता है empty tag and container tag. Container tag ऐसा होता है जिसको हमें क्लोज करना पड़ता है। जैसे हमने टाइटल को यहां पे स्टार्ट किया, टाइटल को यहां पे स्टार्ट किया और जो कुछ हमें टाइटल बार पे लिखना है वो हमने लिख दिया। उसके बाद इस टैग को क्लोज करना है, हो गया क्लोज। मान लीजिए हमें हेडिंग में इतना ही रखना है तो हम नीचे आएंगे तो हेड, हेड टैग को क्लोज करेंगे, हेड टैग को क्लोज करेंगे, हेड, हेड क्लोज हो गया। हेड यहां से शुरू हुआ, हेड यहां से शुरू हुआ, यहां पे एंड हुआ। टाइटल यहां से शुरू हुआ, यहां पे एंड हुआ। These are called container tags. इनको हम क्या कहते हैं, जो टैग्स, जिन टैग्स को हम लोग स्टार्ट करते हैं बाद में एंड करते हैं ओब्लिक से, उनको हम कहते हैं कंटेनर टैग्स। और कुछ टैग्स ऐसे होते हैं जिनको क्लोज करना नहीं पड़ता है, जैसे ब्रेक है, हॉरिजॉन्टल रो है, वो हम आगे देखेंगे, आप एक एक करके सबको देखेंगे, देखोगे तो उसमें कोई इशू नहीं है। इसके बाद अब हेडिंग इंफॉर्मेशन हो गई, अब हम बॉडी पे आ जाते हैं। बॉडी मतलब यानी जो वेब पेज के अंदर होता है, या जो फॉर एग्जांपल यहां से ये अभी हम लोग टाइटल बार की बात कर रहे थे, यहां ये टाइटल बार की, तो अब हम बॉडी पे आ जाएंगे कि बॉडी में क्या आना चाहिए, वेब पेज की बॉडी में क्या आना चाहिए। तो उसके लिए हम लोग क्या टैग इस्तेमाल करते हैं, हम लोग एक और टैग इस्तेमाल करते हैं body, B O D Y, B O D Y, body. Simple, अभी हम सिंपल पेज करेंगे, अभी हम कोई और आ, काम इसमें नहीं करेंगे। फिर हम कुछ लिखेंगे इसमें, the students of GGHSS Kangan I P, या इतना ही लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम बॉडी को क्लोज करेंगे, बॉडी को क्लोज करेंगे। तो ऐसे ही क्लोज करेंगे, बॉडी ही लिखना है, लेकिन उसके उस टैग में हमें क्या लिखना है, oblique, B O D Y, body, body को क्लोज हो गया। अब मान लीजिए हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो गया, अब हमें इसमें और कुछ डालना ही नहीं है। तो अब हम HTML को जो हमने ऊपर स्टार्ट किया है, क्योंकि HTML program start होता है HTML tag से, ठीक है, तो अब उसको भी क्लोज करना है। हम उसको क्लोज कैसे करें, ओब्लिक HTML, यहां पे वो क्लोज होगा। यहां से वो शुरू हो गया, यहां से ये शुरू हो गया और यहां पे ये एंड।
अब हम लोगों ने ये अभी तक हमारे लिए क्या है, एक सिंपल टेक्स्ट डॉक्यूमेंट है। अभी तक ये हमारे लिए सिंपल टेक्स्ट डॉक्यूमेंट है, लेकिन अब हमें इसको वेब पेज बनाना है। कैसे बनाए, हमें सेव करना है इसको। लेकिन अगर हम सिंपल सेव इसको करेंगे ना, सिंपल सेव, तो ये टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बन जाएगा, ये वेब ब्राउजर में ओपन नहीं होगा, क्योंकि वेब पेज किसमें ओपन होता है, वेब पेज ओपन होता है एक वेब ब्राउजर में, ठीक है। और हमें इसको सेव करना है, लेकिन as text book, text, text file save नहीं करना है, बल्कि एज वेब पेज सेव करना है। तो उसके लिए हमें क्या लिखना है, हमें लिखना है डॉट HTML। जो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट होते हैं ना, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, उनका एक्सटेंशन होता है डॉट टीएक्सटी। जो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट होते हैं उनका उनका एक्सटेंशन क्या होता है, डॉट टीएक्सटी, यानी डॉट टीएक्सटी उनका एक्सटेंशन होता है। एक्सटेंशन से हमें पता चलता है कि किस टाइप की फाइल है। जैसे हम वर्ड का इस्तेमाल, वर्ड फाइल का होता है एक्सटेंशन डॉट डीओसी, इसी तरीके से पावर पॉइंट का होता है पीपीटी, इसी तरीके से जो वेब पेज होता है, जो वेब पेज होता है उसका एक्सटेंशन होता है डॉट HTML, यानी HTML से बनाया हुआ जो वेब पेज होता है उसका एक्सटेंशन क्या होता है, डॉट HTML। तो अगर हम डॉट HTML इसमें नहीं डालेंगे तो ये सिंपल टेक्स्ट फाइल बन जाएगी, फिर ये वेब ब्राउजर में ओपन नहीं होगी। ये जैसे हम कोई टेक्स्ट डॉक्यूमेंट टाइप करते हैं वैसा ही है। तो लेकिन जब हम इसके सामने क्या डालेंगे, डॉट HTML डालेंगे, तो ये एक वेब पेज बन जाएगा जो एक वेब ब्राउजर में ओपन होगा। तो यहां पे मैं लिखूंगा, यहां पे मैं लिखूंगा for example my, my web page, my web page इसका नाम रखूंगा, लेकिन डॉट मुझे क्या डालना है, dot H T M L, dot H T M L, dot H T M L. तो अब यहां पे इसको क्या करना है, हम डेस्कटॉप पे इसको सेव कर रहे हैं, डेस्कटॉप पे हम सेव करेंगे इसको, तो हम सेव करेंगे इसको, सेव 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 हो गया। अब आप देखिए यहां पे आ, हाँ ये ये आ गया माई वेब पेज। ये ये अब टेक्स्ट डॉक्यूमेंट नहीं रहा, बल्कि अब अगर हम इसको ओपन करेंगे ये किसमें खुलेगा, ये एक वेब ब्राउजर में खुलेगा। देखो अभी ये खुल गया, देखो टाइटल बार पे क्या आ गया, 12th IP, क्योंकि हमने टाइटल टाइटल टैग में क्या रखा था, 12th IP, और बॉडी में क्या आ गया, the students of GGHSS Kangan, क्योंकि हमने इतना ही रखा था उसमें। तो ये क्या बन गया, ये एक सिंपल एक वेब पेज बन गया। तो अब आप एक वेब पेज बना सकते हो, एक सिंपल सा वेब पेज बना सकते हो, उसमें आप टेक्स्ट डाल सकते हो अभी तक। बाकी काम कैसे करने हैं इसमें, अगर हमें कलर चेंज करना है, साइज चेंज करना है, टेक्स्ट को सेंटर में रखना है, लेफ्ट में रखना है, इसी तरीके से बहुत सारे और काम करने हैं हमें। टेबल डालना है इस वेब पेज में, कितने सा, या कोई पिक्चर डालनी है इसमें। हम लोग देखते हैं ना कि जब हम कोई वेबसाइट ओपन करते हैं तो वहां पे हम टेक्स्ट देखते हैं, वहां पे हम पिक्चर्स देखते हैं, जैसे आप इस इस वाले पेज पे देख रहे हो, यहाँ पे पिक्चर्स है, बाकी चीजें हैं। तो ये सब क्या है, ये सब आप लोग डाल सकते हो, लेकिन इसके लिए आप लोगों को क्या सीखना है, आप लोगों को HTML सीखना है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज सीखनी है, ताकि आप लोग आप लोग एक वेब पेज बना सको, आप लोग एक वेब वेबसाइट बना सको, ठीक है। तो इतना आप लोगों को थोड़ा अंडरस्टैंड हुआ कि हम लोग कैसे क्या करते हैं, हम लोग कैसे एक वेब पेज को बनाते हैं। हम हमारा HTML जो का जो प्रोग्राम है किससे स्टार्ट होता है, HTML से। फिर क्या आता है, हेड हेड टैग आता है। फिर हम उसमें टाइटल टाइटल बार डालते हैं। टाइटल टाइटल बार पे क्या आना चाहिए तो वो डालते हैं टाइटल टैग में, ये टाइटल टैग है हमारा। तो इसके बाद हम हेड को क्लोज करते हैं, बॉडी स्टार्ट होती है। बॉडी बॉडी में हम कुछ टेक्स्ट डाल देते हैं, जैसे इसने लिखा है my first heading, my first paragraph, बाद में बॉडी क्लोज और HTML क्लोज। सिंपल सा एक HTML मैंने आप लोगों को प्रैक्टिकली एक सिंपल सा एक वेब पेज बना के दिखाया और उसको रन करके दिखाया कि वो कैसे ओपन हुआ एक वेब ब्राउजर में। तो इतना काफी है।
Yes sir.
Yes sir.